नमस्कार दोस्तों, ओनली फॉर हिंदी में आपका फिर से स्वागत है। आज के इस वीडियो सेक्शन में हम देखेंगे केसी का rotary cam switch. आइए देखते हैं, ये मैक्सिमम टू नाइन्टी एट रुपीज़ का आता है, प्राइस थोड़ा कम हो सकता है। एमआरपी है यहाँ पे, आप यहाँ पे देख सकते हैं। रेड कलर का उसका नॉब है सिलेक्शन का, ऑफ पोजीशन है और एक से लेके पाँच तक उसका पॉइंट है। जैसे भी चाहिए आप उसको ऑपरेट कर सकते हैं। इसका आउटपुट जो कनेक्ट करना है आपके ऊपर है। कोई कोई दो पॉइंट का होता है, कोई वन और टू पॉइंट ऐसा होता है, दो पॉइंट, कोई कोई ऑफ वन और टू ऐसा भी होता है। ये पांच तरीके से फाइव वे आउटपुट है यहाँ पे। ये नीचे वाला उसका ब्लैक केबल देख रहे हैं आप, वो लूपिंग है। ये उसका आउटपुट है A one, A two, A three आप यहाँ पे देख सकते हैं। और जो एक नंबर है यहाँ पे आपको फेज कनेक्ट करना है और वो फेज आपका सब A one, A two, A three को कॉमन हो गया है। इनकमिंग को A one, A two, A three के इनकमिंग को, ये इसी तरीके से ए फोर और ए फाइव के इनकमिंग को भी कॉमन हो जाता है। आप यहाँ पे देख सकते हैं ये वाला ए फाइव तक है और ये इसका ब्लैक केबल है यहाँ पे, ये लूपिंग किया है। और नीचे जो है वो ए फोर और ए फाइव है। इस तरीके से इसका कंस्ट्रक्शन होता है। ये दस एम्पियर तक लोड सक, ले, ले सकता है। अब ये दो नंबर पे सिलेक्ट है तो यहाँ से ए टू में सप्लाई जाएगा। ये इसका स्क्रू होता है, मेरे पास एक खुला हुआ है जो ख़राब हो चुका है। आप यहाँ पे देख सकते हैं। इसका नॉब खोलने के लिए स्क्रू आपको लूज़ करना है, उसके बाद ऊपर वाला नॉब निकल जाएगा। और ये पैनल में लगाने के टाइम ये आपको ऊपर वाला प्लेट खोलना पड़ता है, दो स्क्रू लगाए रहते हैं। आप यहाँ पे देख सकते हैं उसका पोजीशन कैसा होता है। दो होल्स दिखाई दे रहे हैं आपको, उसके अंदर ये स्क्रू कनेक्ट होता है। और जो रोटरी वाला जो अंदर वाला जो पोर्शन है ब्लू वाला, ये आपको पैनल की अंदर की तरफ से डालना है। और ये वाला जो पोर्शन है वो पैनल के बाहर की तरफ से आपको ये स्क्रू दो होल के मैच करके लगाना है। आप यहाँ पे देख सकते हैं इस तरीके से उसको लगाना है और ऊपर वाला रेड नॉब है वो कनेक्ट करना है। इस तरीके से आपका ये माउंट हो जाता है। तो इसका Working Principle देखते हैं कागज़ पे कैसा होता है। बहुत ही आसान है। इनकमिंग सप्लाई लेते हैं, उसके आउटपुट को एक दो तीन चार कनेक्ट करते हैं। आइए देखते हैं। आप यहाँ पे देख सकते हैं ये rotary switch का कनेक्शन है। यहाँ पे ऑफ पोजीशन कंडीशन है, कोई भी लोड यहाँ पे ऑन नहीं है, सभी ऑफ कंडीशन पे है। जैसे ही मैंने वहाँ पे आपको बताया था कि एक नंबर होता है, यहाँ पे फेज कनेक्ट करना है, तो यहाँ पे हमने फेज कनेक्ट कर दिया है। और A one, A two, A three, A four, A five के जो बॉटम वाली लूपिंग थी, ये वाली वो बॉटम वाली लूपिंग है। ब्लैक केबल जो लूप दिखाई दे रही थी वहाँ पे, ये लूपिंग है वहाँ पे। ए वन का ये इनकमिंग हो गया, ए टू का ये इनकमिंग हो गया और ए फाइव का ये इनकमिंग हो गया।
और ये A1 का आउटपुट, A2 का आउटपुट, A3 का आउटपुट, A5 का आउटपुट। तो हमको जो लूपिंग थी वो सभी एनओ को A1, A, A1 से लेके A5 तक लूपिंग हमने दी थी और जो उसका आउटपुट है वहाँ पे हमने लोड कनेक्ट कर दिया है। आप यहाँ पे देख सकते हैं A1 पे मैंने ये लोड कनेक्ट कर दिया है लैम्प को और ये मैंने न्यूट्रल लगा दी है। तो यहाँ पे जैसे ही मैं ऑफ पोजीशन पे है तो कोई भी लोड चालू नहीं है। जैसे ही मैं ये A1 यानी क्लैम्प का एक नंबर में सिलेक्ट करूँगा तो मेरा A1 on हो जाएगा, यानी ये शॉर्ट हो जाएगा। जैसे ये शॉर्ट होगा ये सप्लाई यहाँ से पास होके लैम्प को चली जाएगी और हमारा लैम्प चालू हो जाएगा। A2, A3, A4, A5 ये कोई भी स्विच कोई भी पॉइंट अफेक्ट नहीं होगा, ये सभी ऑफ ही रहेंगे, ये लोड कोई भी ऑन नहीं होगा। जैसे ही मैं A2 पे सिलेक्ट करूँगा यानी मैं दो नंबर पे सिलेक्शन डालूंगा तो A1 मेरा ऑफ हो जाएगा और A2 मेरा ऑन हो जाएगा और ये तीनों लोड ऑफ हो जाएंगे। जैसे ही मैं A2 से A3 में सिलेक्शन डालूंगा तो जो A2 का लैम्प चालू था वो ऑफ हो जाएगा और मेरा A3 का लैम्प चालू हो जाएगा। इस तरीके से इसका चेंज और सप्लाई होता है। अगर आपको ये वाला वीडियो पसंद आए तो उसे लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करना ना भूलिएगा। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया।